हेलो फ्रेंड्स, मैं राहुल माना आपका Dream World में फिर से स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, ये है हमारा पार्ट फाइव। फ्रेंड्स, हमारा जो टॉपिक आज का है वो है Desktop. Desktop बेसिकली होता क्या है, इसमें कौन कौन से आइकन्स होते हैं, उनका क्या काम है और वो किस रूप में काम करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल में Dream World में। फ्रेंड्स, आज हमारा टॉपिक है वो है Desktop. बेसिकली Desktop होता क्या है? Desktop हमारा एक ऐसी विंडो होती है, जब हमारा सिस्टम ऑन होता है तब हमारा जो फर्स्ट पेज सामने आपको दिखता है, जो फर्स्ट डिस्प्ले आपको होता है, वो होता है हमारा Desktop, जिसके ऊपर my computer, my documents, recycle bin और इंटरनेट एक्सप्लोर या Google Chrome नाम से एक और चार आइकन्स आपके सामने आ जाते हैं। तो ये होता है हमारा Desktop. लेकिन Desktop की पूरी थ्योरी क्या है और पूरे उसमें कौन कौन से आइकन्स होते हैं, कौन सी बार होती है, कैसे टाइम दिखता है, कैसे डेट दिखती है, ये सब हम आगे अब इसमें देखें। फ्रेंड्स, ये है हमारा Desktop कंप्यूटर का Desktop आप देख रहे हैं, मैं सिस्टम ऑन कर चुका हूँ और ये हमारे सामने Desktop आ चुका है। ये जो पूरी विंडो आप देख रहे हैं ये हमारा पूरा Desktop है, जिसके ऊपर एक मेरी पिक लगी हुई है। साथ ही साथ इसके ऊपर कुछ आइकन्स आ रहे हैं। आप Icon देख रहे हैं, my computer, my documents, recycle bin, inter Google Chrome means Internet Explorer या Google Chrome एक ही है। अब बात आती है Desktop होता क्या है। Desktop हमारा ऐसा फर्स्ट पेज है जिसके ऊपर हमारे सारे Icon शो होते हैं। इसके साथ ही हमारा सिस्टम स्टार्ट हो जाता है और इसके बाद हमारे सारे प्रोग्राम्स इसमें इंस्टॉल किए जाते हैं। जब हमारा Desktop ऑन हो जाता है तो इसके ऊपर हमारे इस Icon के साथ हमारी एक बार ओपन होती है जिसको हम कहते हैं Task bar. ये जो आप जिस पे देख रहे हैं, मैं, अ, हमारी मेरी फिंगर है, ये होती है हमारी Task bar. Task bar पे फर्स्ट जो हमारा Icon होता है वो है स्टार्ट बटन। मीन्स इस जब इस पर क्लिक करेंगे हम तो जो भी आपका एप्लीकेशंस आपने इसमें डलवाए हैं, सॉफ्टवेयर से डले हुए हैं, या आपको कोई आपको स्क्रीन कीबोर्ड ऑन करना है या कैलकुलेटर देखना है या पेंट ओपन करना है, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, कोई भी सॉफ्टवेयर ओपन करना है, वो हमारा स्टार्ट पे जाके क्लिक करके माउस से क्लिक कीजिए या कीबोर्ड पे बटन बना होता है उस पर क्लिक कीजिए, हमारा सिस्टम ओपन हो जाता है। इसी तरह इसी Task bar के ऊपर हमारे यहाँ पे राइट हैंड साइड कॉर्नर पे ऑप्शन बने होते हैं जिसका काम है टाइम बताना और डेट बताना, ये भी हमारे इसके ऊपर होते हैं। और इसके साथ साथ ये कुछ आइकन्स और भी होते हैं जिसको हमें बताते हैं कि आपके इसके अंदर ऑडियो का सॉफ्टवेयर डला हुआ है या कोई इंटरनेट चल रहा है। ये सब हमारे आइकन्स ऐसे छोटे छोटे बहुत सारे आइकन्स होते हैं जो बताता है कि आपका ये इसमें इंस्टॉल्ड है। तो इस बार को, पूरी बार को हम बोलते हैं Task bar. Task bar के बाद हमारी बात आती है Desktop. Desktop पे हमारे जो आइकन्स होते हैं इनका काम क्या है। Desktop फर्स्ट Icon हमारा my document. My document basically एक ऐसा, एक ऐसा Icon है जिसके अंदर हमारा कोई भी फाइल, चाहे वो वर्ड से रिलेटेड हो, Excel, PowerPoint, Access, Photoshop, Corel Draw, कोई भी आप, आप फाइल बनाते हैं, जिस सॉफ्टवेयर का फाइल बनाएंगे वो फाइल हमारी my document के अंदर आके सेव हो जाती है। तो जैसे मेरे वर्ड की कुछ फाइल्स बनी होंगी इसके अंदर, तो मैं दिखा देता हूँ आपको। जैसे मेरा देखो ये बना हुआ है इनपुट और राहुल महाना, वर्ड की फाइल है, इसको हमने सेव कर रखा है। तो जब भी आप सेव करते हैं सॉफ्टवेयर में जाके तो बाय डिफॉल्ट हमारा माई डॉक्यूमेंट्स के अंदर सेव हो जाता है। इसके बाद आता है हमारा my computer. My computer basically हमारा एक ऐसा Icon है जिसके अंदर हमारी हार्ड डिस्क शो होती है। आपकी कितनी हार्ड डिस्क लगी हुई है वो पूरा बताएगा विद नंबरिंग के साथ, और कितने पार्टीशन आपने किए हुए हैं ये पार्टीशन भी आपको इसमें बताएगा। साथ ही अगर आपने डीवीडी रोम लगाया हुआ है तो डीवीडी रोम का Icon भी शो होता है। उसके बाद अगर आपने पेन ड्राइव लगाई है तो पेन ड्राइव का Icon यहाँ पे शो होगा। My computer एक ग्रुप ऑफ आइकन्स है जिसके अंदर सारे आपके छोटे छोटे आइकन्स शो। Then third है हमारा रिसाइकिल बिन। रिसाइकिल बिन एक ऐसे Icon है जिसके अंदर हमारी कोई भी फाइल जो टेम्परेरी डिलीट की जाती है वो इसके अंदर आ जाती है। आप कोई फाइल डिलीट करेंगे वो इसके अंदर आ जाएगी और इसके बाद ही आप इसको परमानेंट डिलीट कर सकते हैं। थर्ड है हमारा Google Chrome. ये जो Google Chrome है इसको हम इंटरनेट एक्सप्लोर भी, जब आप विंडो इंस्टॉल करते हैं किसी में Google Chrome आता है, किसी में इंटरनेट एक्सप्लोर आता है। जो इंटरनेट एक्सप्लोर और Google Chrome दोनों एक ही हैं, दोनों का काम इंटरनेट चलाने के लिए होता है। तो ये था हमारा Desktop. तो बेसिकली आज हमने जो पढ़ा है वो है Desktop होता क्या है। बेसिकली वो Desktop हमारा एक ऐसा पेज जो फर्स्ट सिस्टम ओपन करने के बाद जो हमारा फर्स्ट पेज आता है विद ये फोर आइकन्स के साथ, उसको हम Desktop बोलते हैं, जिसके अंदर टाइम, डेट और हमारा स्टार्ट बटन होता है।
तो फ्रेंड्स, आज हमने पढ़ा Desktop होता क्या है बेसिकली। तो Desktop आपको बारे में पूरी जानकारी दे चुका हूँ। अगर आपको इसमें कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। मेरे चैनल को अगर आप, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अगर शेयर करना चाहते हो तो आप शेयर भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बने रहिए मेरे साथ Dream World में।